सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकेन नेवर मिस अपडेट बार रसोई की जल्दी बाजी में उनकी उगलिया जली है ये सोच कर कि कहीं खाना लेट हो गया तो बस इस्टेंट पर अगली बस का वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा सो लोशायर एक्जाइम की टेंशन कम हो जाए तुम टेंशन से बसने के लिए सोते हो तुमारे पापा तुमारी ही फ्यूचर की टेंशन दूर करने के लिए जाकते है तुम किताब सामने रखकर खाबों की दुनिया में खोए रते हो तुमारी मम्मी तुमें सामने बैठा देखकर अगली साल की स्कूल डिसाइड करने की टेंशन में रती है तुम्हारे दिमाग में वीकेंड पर दोस्तों के साथ घूमने की प्लैनिंग चल रही होती है वही तुम्हारे पापा के दिमाग में अगले मंद की फीस की टेंशन चल रही होती है अगली बार जब तुम्हारे पापा अपने जेब से तुम्हारी टूशन फीस निकाल कर देना तब पूसना कि उनके जेब में उनके खर्चे के लिए तो पैसे बच रहे है ना किताब सामने होती है लेकिन तुम फ्यूचर और पास्ट की दुनिया में ही खोये रहते हो क्योंकि तुम सिर्फ इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि तुम्हें हर कोई पढ़ने के लिए बोलता है और बार बार पढ़ने के लिए सुनकर तुम बस पढ़ते जाते हो बिना यह सोचे कि तुम्हें आखिर पढ़ना क्यों है क्यों? क्यों पढ़ना है तुम्हें? कभी सोचा ही नहीं है तुमने इस बात का जवाब जवाब छोड़ो क्वेस्चन भी नहीं आया होगा आपके दिमाग में क्यों भाई? किससे बचने की कोशिश कर रहे हो? और क्या सोच रहे हो? ममी पापा को दोखा दे रहे हो? या दोस्तों को या टीचर्स को भाई तुमने बहुत ज़्यादा बोले हो तुम्हें अभी तक ये भी नहीं पता कि तुम किसी और को नहीं बलकि खुद अपने आपको दोखा दे रहे हो क्यों अपने आपको यार 12 लाक वारी कार के फरजी सपने दिखा रहे हो कोई बंगला और आइपेड नहीं मिलने वाला तुमें ऐसे पढ़ने का ढोंगर जाकर के ये जो मोबाइल पे तुम डेली दिन में सोबार फेस्बुक और वाटसप चेक करते हो न उससे कई गुना तुमारे मम्मी पापा तुमारे फ्यूचर के बारे में सोचते हैं और जब तुमारा चोटा भाई या एक दिन तुमारा लड़का बड़ा होकर आईफोन या लेप्टोप या बाइक मागेगा न तब तुम समझोगे कि बच्चे की एक जित पूरी करने के लिए पैरेंट्स को अपने खुद के सपनों से कितना बड़ा कॉंप्रोमाईज करना पड़ता है और तुमारा पड़ाई में मन इसलिए नहीं लग रहा क्योंकि तुम सिर्फ पास होने के लिए या फिर कहीं पर सलेक्ट होने के लिए पढ़ते हो भाई तुम्हें तो टाइम ही नहीं अपने आपसे दो मिनट ये पूछने का कि आखिर सब लोग तुम्हें पढ़ने के लिए क्यों बोलते हैं तुम्हें पढ़ाई बहुत हाड लगती है क्योंकि तुम्हें फेस्बुक, वाटसब, इंस्टाग्राम इजी लगता है सुब़ देर तक सोना ऐजी लगता है, बिस्थर में लेटकर मोबाईल से पढ़ना ऐजी लगता है वेड़ाभ ने पापा को भी बोल दो की बिस्थर में लेटकर ड्यूटी कर ले अपनी मम्मी को भी बोल दो कि सुबद जल्दी उटकर परेशान होने की जरूत नहीं है जब तुमारे मम्मी पापा तुमारे लिए लेट करके खाना नहीं मना सकते तुमारे लिए पैसे कमाने के लिए लेट कर नोकरी नहीं कर सकते तो तुम क्या जादू मंतर चला दो के विस्तर में लेटे लेटे कल पढ़ूँगा, शाम से पढ़ूँगा, मंडे को टाइम टेब Simone से बढ़ूँगा, हाफिल एग्जैम के बाद पढ़ूँगा ठंड कम होगी तब पढ़ूंगा, गर्मी कम होगी तब पढ़ूंगा दोस्त के नौट से तू टॉपर बन पाएगा हाँ सही सुना तुने मैंने बोला टॉपर एक बार और सुन ले टॉपर तू टॉपर बनने के लिए पैदा हुआ है तो अपने पापा को नाइट डूटी के चकर से आजाद करने के लिए पैदा हुआ है खुद भिस्तर में करते हैं तुमारी फीज चुकाने के लिए तो तुम सोच भी कैसे सकते हो कि मैं अभी सो लेता हूं और दो दिन पले सिर्फ इंपोर्टेंट केशन पढ़कर पास हो जाऊंगा बहुत हो गया यार फ्लीज अब तो खुद को धोका देना बन कर दे अब तो कोई वज़े टोड़ा है किसको तुझे कुछ बनके दिखाना है बय्किन नोक करना चाहा है लेकिन एकसर देख रहो है तुम्हें जिंदगी में किसी ना किसी मोल पर किसी प्रोब्लम से जरूर निकाले हैं इसलिए जितने भी लोग हो रहन इस बात को पाचाना और पढ़ना कभी नहीं चोड़ा है कल से तू सुबह जल्दी उठकर पढ़ेगा और रोज अपने पैरेंट्स भाई वायन या रूमेट्स को सर्प्राइज देगा और यह काम तुझे अगले 30 दिन तक रोज करना है फिर देखना अगर 31 दिन तू उठकर अपने आप नहीं पढ़ने लगेगा तो दो अपार्टमेंट के गाड ने उनको सामने खड़ा भी नाओने दिया उसी अपार्टमेंट को खरीद कर और तोड कर तुम वहाँ पर अपना दो मंजील का बंगला खड़ा करके पैरेंट्स को गिफ्ट कर जिस स्कूल जिस जगह को तुमारे पैरेंट्स बड़ा समझते हैं वहीं पर तुम अपने ग्यान का दबदबा बनाओगे और अपने पैरेंट्स को प्राउड फिल करवाओगे आ यार अब तो कुछ बड़ा कर ले खुद का नाम कर ले पढ़ने का मकसद ढूंड ले और ममी पापा के और खुद के कुछ अधूरे सपनों और कुछ बहुत ब